हेलो दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है यूट्यूब चैनल में डॉक्टर एतित्या बाली है और चलिए जल्दी से शुरुवात करते हैं कोश्चन अंसर्स की देने की I hope I'm the best and आप सभी को समझ आएगा चलिए शुरू करते हैं ट्रीट्मेंट फोर मुद्रवेगा धारना इस डैश पान इसका हिंदी में मीनिंग है मुद्रा मुद्रवेगा धारन के लिए उपचार डैश पान है तो इधर हमारे पास चार अप्शन है पहली तेल, दूसरी ग्रितम, तीसरी उपटन्स और चौतियाई तक्री तक्रा तो इसका कुरेक्ट अंसर है क्या होना चाहिए आपके साब से कमेंट करके जूर बताना तो मैं आपको बता देता हूँ इसका कुरेक्ट अंसर है ग्रितम इसकी भी चार अप्शन है पहली अप्शन अरक्तज ओस्टा रोगा दूसरी पीतज ओस्टा रोगा और मेदज ओस्टा रोगा इसकी ओप्शन होगी कौन सी ओ कमेंट करके बताना इसकी ओप्शन होगी फर्स्ट रक्तज ओस्टा होगा खर्जुर और फल को टिक करें अब इसके बाद थर्ड कोर्शन बे आते हैं चक्रा तैल इस सजेस्टिड फोर दर फॉलोइंग ओफ शूशूरुत चक्र तैल निमलिखित के लिए शूशूरुत द्वारा समझाया गया है इसमें भी चार अप्शन है अजा गालिका चिप्या विक्रित और पनासी का बी अब इसमें देखा जाये तो इसमें चिप्या को आपने अंडरलाइन कर दो और पिनासी का बी को अंडरलाइन कर दो और इसका कोरेक्ट अंसर है विव्रित 4th question the most effective वजी करना वाजी करन सबसे प्रभावशाली वाजी करन है कौन सा सबसे प्रभावशाली वाजी करन है पहली option आई सालमली दूसरी आई शीर तीसरी आई जिन महिलां को वह पसंद करता है और D option आई चौती option आई आमलकी इसमें सलमाली को अंडरलाइन कर दो और रेड पैन से अंडरलाइन करना है सबने और आमलकी को भी अंडरलाइन कर दो और इसकी correct answer है जिन महिलां को वह पसंद करता है 5th question आया काश्यप टोल्ड देट स्फलिता मुत्रातवा एजे साइन ओफ काश्यप ने बताया कि स्पिलिता मुलतत्व किसी निशानी है तो इसमें A option में है इंटरलिटी बी option में है मधु में थर्ड option है जवर और D option है कामला काश्यप को red band से underline कर दो और स्पिलिता को red band से underline कर लो और जवर को underline कर लो और कामला को underline कर लो और इसका correct answer है जवर आईए सिक्स्ट कोश्चन पर आते हैं इन अमल पित दो कटूरस ओफ पित ट्रांसफॉर्म्स इंटू इसमें चार अप्शन है अमल रस लवन रस तीक्त रस और काश्य रस कशाय रस सौरी सौरी कशाय रस तो इसकी ए उप्शन है ए उप्शन मींज आमल रस अब सेवंध कोश्चन में आते हैं मंदाज वर